गुड इवनिंग दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किसी भी व्यक्ति में अगर G.B.S की बीमारी है, G.B.S का मतलब होता है guillain barre syndrome, जिसके बारे में हमने इसके पहले हमारे एक वीडियो में बात की हुई है और उस वीडियो को आप में से बहुत से लोगों ने देखा भी होगा। तो उस G.B.S के बीमारी के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो फिजियोथेरेपी दी जाती है वो फिजियोथेरेपी इस G.B.S की बीमारी में कितनी ज़्यादा ज़रूरी होती है और कितनी ज़्यादा कारगर होती है इसके बारे में। तो सबसे पहले समझिए कि जो G.B.S या फिर guillain barre syndrome की जो बीमारी होती है वो एक तरह से ऑटोइम्यून बीमारी है, जिसके अंदर उस इंसान के जो मोटर न्यूरॉन्स है उनके ऊपर जो शीत होती है वो अफेक्ट होती है, उसके वजह से पैर होते हैं, जो हाथ होते हैं उनके मसल्स काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं, वो पेशेंट ठीक से खड़ा नहीं हो पाता, चल नहीं पाता, ठीक से बात नहीं कर पाता। बहुत से पेशेंट्स में या फिर जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें भी इस बीमारी की वजह से ब्लड प्रेशर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, वो पेशेंट ठीक से सांस भी नहीं ले पाता। इस तरह के पेशेंट में मोस्ट ऑफ द टाइम्स उस पेशेंट को आईसीयू में भर्ती करके ऑक्सीजन या फिर वेंटिलेटर की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो सबसे पहली बात कि उस व्यक्ति में अगर सांस लेने में तकलीफ आ रही है तो फिर उस पेशेंट के जो डायफ्रैग्मेटिक मसल्स होते हैं वो काफ़ी बुरी तरह से अफेक्ट हुए होते हैं। तो इसके लिए उस पेशेंट को चेस्ट फिजियोथेरेपी देना और ब्रीदिंग एक्सरसाइज कराना ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। बाद फिजियोथेरेपी के दौरान उस व्यक्ति के बॉडी में जो भी मेजर और माइनर जॉइंट्स हैं उन सभी जॉइंट्स की दिन में कम से कम दो से तीन बार तो पैसिव मूवमेंट करानी जानी करानी चाहिए। जो भी आपके फिजियोथेरेपिस्ट है वो इस तरह इस बात को आपको समझा भी सकते हैं और करके भी दिखा सकते हैं। तो जो भी पेशेंट है जिसमें G.B.S है उस व्यक्ति के सभी जॉइंट्स की पैसिव मूवमेंट एक दिन में कम से कम दो से तीन बार करानी चाहिए, की जानी चाहिए। इसके साथ साथ अगर वो G.B.S का पेशेंट खुद से मूव नहीं कर पा रहा है, खुद से अपनी पोजीशन नहीं चेंज कर पा रहा है, बेड पर ही लेटा हुआ है, तो फिर उस कंडीशन बेड सोर्स को अवॉइड करने के लिए उस पेशेंट की पेशेंट की जो पोजीशन होती है उसको हर दो से तीन घंटे में चेंज करते रहना चाहिए। तो इस तरह से उस पेशेंट की पोजीशन हर दो से तीन घंटे में चेंज करने की वजह से उस व्यक्ति में बेड सोर्स बनने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं और उस व्यक्ति को उस वजह से आगे जा कर के तकलीफ भी नहीं होती। तो ये भी चीज़ फिजियोथेरेपिस्ट को या फिर जो फिजियोथेरेपी दे रहे हैं उनको ध्यान में रखनी पड़ती है और ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा उस पेशेंट के लिए ज़रूरी होती है। इसके बाद जब भी उस G.B.S के पेशेंट को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज दिया जाता है तो डिस्चार्ज देने के बाद घर जाने के बाद भी उस पेशेंट को फिजियोथेरेपी की ट्रीटमेंट काफ़ी लंबे समय तक, कुछ केसेस में काफ़ी लंबे समय तक भी लेनी पड़ सकती है। इसके अंदर उस पेशेंट को डिस्चार्ज होने के बाद इंड्योरेंस और स्ट्रेन ट्रेनिंग दी जाती है, जिसकी वजह से वो पेशेंट अपने लिम्स को, हाथ और पैरों को ठीक से इस्तेमाल कर सके, उनके ऊपर स्ट्रेन को बर्दाश्त कर सके। कुछ फंक्शनल एक्सरसाइजेज भी उस पेशेंट में कराए जाते हैं। फंक्शनल एक्सरसाइज के साथ साथ उस पेशेंट में पोजिशनल या फिर बैलेंस की ट्रेनिंग भी दी जाती है, जिसकी वजह से वो पेशेंट बिना किसी सहारे के कुर्सी से या फिर नीचे से उठ करके खड़ा हो सके। इसके साथ साथ वो चलते वक्त अपने बॉडी का बैलेंस बना सके। किसी किसी पेशेंट में जब चलने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रही होती है तो फिर उस पेशेंट में इस तकलीफ को कम करने के लिए हम कुछ वॉकिंग एड्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि आप इस वक्त यहाँ पे देख सकते हो। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि उस पेशेंट में फिजियोथेरेपी के दौरान इस्तेमाल की जाती है या फिर इस्तेमाल करनी पड़ती है, जिसकी वजह से उस व्यक्ति में जो मोटर पावर चली जा चुकी है वो काफ़ी हद तक रिगेन होने में काफ़ी ज़्यादा मदद होती है। फिर भी देखा जाता है कि अगर किसी भी व्यक्ति में जो GBS या फिर guillain barre syndrome का जो एक्यूट फेज़ है वो गुजर जाता है और वो पेशेंट उसमें से ठीक हो हो करके डिस्चार्ज होकर घर आ घर घर आ जाता है, तो घर आ जाने के बाद भी उस पेशेंट में इस GBS की बीमारी से पूरी तरह से ठीक होने में कम से कम लगभग छः महीने से लेकर के एक साल तक लग सकता है। किसी किसी पेशेंट में ये समय एक साल से बढ़ करके दो से तीन साल तक भी हो सकता है। GBS के जो पेशेंट होते हैं उनमें से 80 परसेंट जो या फिर 80 प्रतिशत जो पेशेंट होते हैं वो लगभग छः महीने के बाद अपने आप से चलना शुरू कर देते हैं। इसके साथ साथ जो भी GBS के टोटल ओवरऑल पेशेंट होते हैं उनमें से 60 या फिर 60 प्रतिशत जो लोग हैं वो लगभग एक साल के बाद पूरी तरह से ठीक भी हो सकते हैं। लेकिन GBS के कुछ ऐसे 10 से 15 प्रतिशत ऐसे पेशेंट भी होते हैं जो कि पूरी तरह से ठीक नहीं होते हैं। उनमें लाइफ लॉन्ग एक डिफॉर्मिटी या फिर डिसेबिलिटी आ जाती है, जिसकी वजह से वो पेशेंट या फिर या तो ठीक से चल फिर नहीं पाता, या फिर इसमें से कुछ ऐसे भी पेशेंट होते हैं जो कि अपनी जान भी इसमें से नहीं बचा पाते हैं। तो ओवरऑल ये कुछ फिजियोथेरेपी के इंपॉर्टेंस को बताने वाली चीज़ें हैं जो कि हमने इस वीडियो में डिस्कस की हुई है। तो अगर आपके इसके विषय में या फिर GBS की बीमारी के बारे में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। So thanks for watching this video till the end. Thank you very much.